ऐसे खाए हैं तो सच्चाई सामने आएगी ही। संजय सिंह, अरविंद केजरीवाल आप कितना भी शोर मचाते रहे, आज संजय सिंह की गिरफ्तारी से एक बात तो सच हो गई कि सच्चाई छुप नहीं सकती, सच्चाई सामने आती है।
संजय सिंह जी को गिरफ्तार किया है, वो गिरफ्तारी भी बिना किसी सबूत के की गई है।
जाओ, तुम्हारे साथ फॉलोअर्स हैं, घबराना नहीं। और इसके पॉजिटिव रिजल्ट आएंगे, या मीडिया को भी मैं बता दे रहा हूँ, पॉजिटिव रिजल्ट आएगा। जी हाँ, बिल्कुल आएगा। और अगर नहीं आया तो हमसे मिल लीजिए, आ जाएगा तो मैं आपसे।
शराब माफिया घोटाले का एक और अपराधी राज्यसभा सांसद संजय सिंह, अब वो भी तिहाड़ जा रहे हैं। दिल्ली के हजारों परिवार इन्होंने अपने शराब के खेल में बर्बाद कर दिए। आज दिल्ली की उन्हीं माता बहनों की हाय लगी है। विजय नायर भी जेल में है, मनीष सिसोदिया भी जेल में है और अब संजय सिंह भी तिहाड़ जेल में रहेंगे।
भारतीय जनता पार्टी को और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को अपने खिलाफ आवाज उठाने वालों से डर लगता है, आम आदमी पार्टी से डर लगता है, संजय सिंह से डर लगता है।
कि जब वो अरविंद केजरीवाल के घर गए थे तो संजय सिंह वहां मौजूद थे। इसलिए तो हम कह रहे हैं, मिले जब कड़ी कड़ी एक जंजीर बने। संजय सिंह के बाद अरविंद केजरीवाल, अब देखिए होता है क्या।
उन्होंने उसको पकड़ा जिसको बिना किसी जुर्म के सस्पेंड किया गया, एडवांस सस्पेंड किया गया पार्लियामेंट से, और जिसको सस्पेंड करना चाहिए था उसको इंचार्ज बना दिया गया।
देश के जाने माने पत्रकारों के घर पर रेड हुई, उनको डिटेन किया गया, उनके फोन ले लिए गए, उनके लैपटॉप ले लिए गए। क्यों? क्योंकि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ आवाज उठाते हैं।
की आंखों में जरा भी शर्म बची है तो अरविंद केजरीवाल को इस्तीफा दे देना चाहिए। ये सुनिश्चित है कि अंत अरविंद केजरीवाल का भी तिहाड़ जेल के अंदर ही होगा।
तो आम आदमी पार्टी के संजय सिंह गिरफ्तार, ईडी ने गिरफ्तार उन्हें कर लिया। 10 घंटे पूछताछ हुई और फिर गिरफ्तारी। 26 फरवरी यानी कि 7 महीने पहले, याद होगा आपको, तब उस वक्त गिरफ्तारी हुई थी दिल्ली के डिप्टी सीएम रहे मनीष सिसोदिया की। मनीष सिसोदिया, और अब तक वो जेल में। सत्येंद्र जैन वो भी जेल में रहे। अब आरोप ये विपक्ष की तरफ से लगाए जा रहे हैं कि ईडी को सियासी औजार की तरह इस्तेमाल कर रही है मोदी सरकार। ये आरोप विपक्ष ने एक बार फिर से लगाए हैं संजय सिंह की गिरफ्तारी के बाद। अब आपके मन में सवाल उठेगा, संजय सिंह की गिरफ्तारी क्यों हुई? मसला शराब कांड का है, लेकिन किस आधार पर गिरफ्तारी होती है संजय सिंह की? वैसे ये जो पोस्टर आप देख रहे हैं, बड़ा दिलचस्प पोस्टर है। कुछ रोज पहले इस पोस्टर को संजय सिंह ने लगा दिया था कि फक्कड़ हाउस में ईडी का स्वागत है। चुनौती दी, चैलेंज दिया ईडी को, और ईडी ने उन्हें अब गिरफ्तार कर लिया। और ये तस्वीरें उसी वक्त की हैं जब संजय सिंह की गिरफ्तारी हुई। एक नया सियासी भूचाल अब सियासी गलियारों में महसूस हो रहा है। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता प्रदर्शन कर रहे हैं, आरोप लगा रहे हैं, दलीलें दे रहे हैं, सफाई पेश कर रहे हैं, मगर संजय सिंह गिरफ्तार हुए। अब आते हैं मूलतः इस बात को लेकर कि संजय सिंह गिरफ्तार क्यों हुए, क्यों हुए। अब इस पर आते हैं और मैं अपने सहयोगी से चाहूंगा अगर प्ले कर पाए, मसले को समझिए। गिरफ्तारी आखिरकार संजय सिंह की क्यों हुई? दिनेश अरोड़ा कारोबारी हैं, देखिए अब इस खेल को समझिए। दिनेश अरोड़ा कारोबारी हैं। दिनेश अरोड़ा को इसी शराब घोटाले में सीबीआई ने गिरफ्तार किया, आरोपी बनाया। आरोपी से वो गवाह भी बन गए और फिर कोर्ट ने उन्हें बाइज्जत बरी भी किया। लेकिन कहानी में फिर ट्विस्ट आता है, जिसे आरोप में किसी शख्स को बाइज्जत बरी किया गया था, वही शख्स दोबारा गिरफ्तार होता है। अब दिनेश अरोड़ा, अगर हम अपने सहयोगी से चाहें जरा फुल फ्रेम चला पाए इसको। दिनेश अरोड़ा ये मुख्य सूत्रधार, प्लीज अगर हम इसको फुल फ्रेम दिखा पाए। दिनेश अरोड़ा का हम जिक्र कर रहे हैं। दिनेश अरोड़ा दरअसल ये इस कहानी को हम समझें तो इनका दावा यह है कि अरविंद केजरीवाल, यानी कि जो सोर्स है, गवाह है ईडी का, संजय सिंह से मुलाकात, सीएम आवास पर मीटिंग अरविंद केजरीवाल से संजय सिंह ने ही करवाई, दिनेश अरोड़ा का। और फिर दिनेश अरोड़ा बताते हैं कि मनीष सिसोदिया से मुलाकात भी संजय सिंह ने ही करवाई। दिनेश अरोड़ा एक और खुलासा करते हैं कि संजय सिंह के कहने पर 32 लाख रुपए का चेक मनीष सिसोदिया को दिया गया। यानी यह पूरा खेल है और इस खेल के आधार पर अब संजय सिंह की गिरफ्तारी हुई है। अरविंद केजरीवाल से मिलाया संजय सिंह ने, मनीष सिसोदिया से जान पहचान करवाई संजय सिंह ने, और संजय सिंह ने ही बकायदा 32 लाख का चेक दिलवाया। तो क्या वाकई ऐसा हुआ? दिनेश अरोड़ा की इस गवाही के आधार पर संजय सिंह को गिरफ्तार करने की खबर है। सवाल, विपक्ष अब आरोप लगा रहा है कि सिर्फ उन्हीं पर ही ईडी का एक्शन क्यों होता है? संजय सिंह गिरफ्तार, मगर सवाल यह भी कि अब किस पर लटकेगी तलवार? 24 में सियासी लड़ाई ईडी की कार्रवाई पर सीधे तौर पर आई। अब सीधा कुछ बयान आपको सुना रहे हैं इस पूरे विषय को लेकर और फिर अपने मेहमानों की तरफ रुख करेंगे। कुछ ही देर में आपके सामने कुछ मेहमान होंगे, लेकिन पहले सुनिए कुछ राजनीतिक बयान संजय सिंह की गिरफ्तारी के बाद।
delhi के शराब माफिया घोटाले का एक और अपराधी राज्यसभा सांसद संजय सिंह अब वो भी तिहाड़ जा रहे हैं। delhi के हजारों परिवार इन्होंने अपने शराब के खेल में बर्बाद कर दिए। आज delhi की उन्हीं माता बहनों की हाय लगी है। विजय नायर भी जेल में है, मनीष सिसोदिया भी जेल में है और अब संजय सिंह भी तिहाड़ जेल में रहेंगे। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि जब मनीष सिसोदिया, संजय सिंह और विजय नायर चोरी कर रहे थे तो क्या केजरीवाल को मालूम नहीं था? क्या केजरीवाल इसमें शामिल नहीं थे? कई सरकारी गवाहों ने यह कहा है कि उन्होंने पैसे केजरीवाल के कहने पर दिए। तो मुझे लगता है कि आंखों में जरा भी शर्म बची है तो अरविंद केजरीवाल को इस्तीफा दे देना चाहिए। ये सुनिश्चित है कि अंत अरविंद केजरीवाल का भी तिहाड़ जेल के अंदर ही होगा।
जैसा अब तक हुआ था वैसे ही आज भी हुआ है और आज संजय सिंह के मामले में भी वही हुआ। पाप करने वाला, अपराध करने वाला चाहे कितना भी शयाना हो, उसको एक दिन उसकी सजा मिलती है। आज delhi की वो सारी बहनें, वो सारी माताएं जिनके घरों के आगे शराब की दुकान खोलने के लिए, जिनके बच्चों को शराबी बनाने के लिए delhi की सरकार ने एक बड़ा षड्यंत्र रचा था, उन सभी माताओं की हाय तो आज लगी गई। संजय सिंह भी गिरफ्तार हुए हैं और आज delhi को फिर से विश्वास हुआ होगा कि गलत करने वाला कभी बच नहीं सकता। और मुझे पूरा विश्वास है कि अभी ये आंच सत्येंद्र जैन, मनीष सिसोदिया और संजय सिंह तक पहुंची है, लेकिन जिस प्रकार से दिल्ली के माताओं बहनों को तकलीफ दिया है सरकार ने, ये आज जल्दी अरविंद केजरीवाल जी तक भी पहुंचेगी।
पैसे खाए हैं तो सच्चाई सामने आएगी ही। संजय सिंह, अरविंद केजरीवाल आप कितना भी शोर मचाते रहें, आज संजय सिंह की गिरफ्तारी से एक बात तो सच हो गई कि सच्चाई छुप नहीं सकती, सच्चाई सामने आती है। संजय सिंह ने पहले दिन से शराब घोटाले में पैसे खाए थे और कल जब दिनेश अरोड़ा सरकारी गवाह बने तभी तय हो गया था कि संजय सिंह बच नहीं सकते, क्योंकि दिनेश अरोड़ा ने अपनी गवाही में पहले दिन कहा था कि जब वो अरविंद केजरीवाल के घर गए थे तो संजय सिंह वहां मौजूद थे। इसलिए तो हम कह रहे हैं, मिले जब कड़ी कड़ी एक जंजीर बने। संजय सिंह के बाद अरविंद केजरीवाल, अब देखिए होता है क्या।
तो संजय सिंह गिरफ्तार, सवाल यही कि अब की बार किस पर लटकी है तलवार। सीधा रुख कर रहे हैं, हमारे साथ जो मेहमान जुड़ रहे हैं उनसे आपका परिचय करवा देते हैं। ये आपकी स्क्रीन पर आ चुके हैं चारों मेहमान। पवन गोयल साहब bjp के चेहरे हैं, भूदेव शर्मा कांग्रेस के चेहरे हैं, हमारे साथ आम आदमी पार्टी की तरफ से रमन जी इस कार्यक्रम का हिस्सा, और मनीष गुप्ता जी राजनीतिक विशेषज्ञ, ना पक्ष ना विपक्ष, निष्पक्ष होकर अपनी बात को बेबाक अंदाज से रखते हैं। तो सबसे पहले रमन जी आप ही से शुरुआत करते हैं। रमन जी, मेरी आवाज आ रही है आपको?
जी जी, आ रही है, आ रही है।
रमन जी, तो दिनेश अरोड़ा ने पोल खोल दी आपकी,
नमस्कार जी। ये पूरा घोटाला जिसको ईडी और सीबीआई पैरेलल जिस घोटाले की जांच कर रही है, उसमें एक ऐसे व्यक्ति को पकड़ कर ले आया गया जिसको ये माना गया है कि कलयुग में ये व्यक्ति हरिश्चंद्र का अवतार है। पूरी तरह से उसी के बयान पर एक फर्जी पूरी कहानी रची गई और उसके बयान के आधार पर आम आदमी पार्टी के नेताओं को सिर्फ परेशान करने के उद्देश्य से, उनकी आवाज को दबाने के उद्देश्य से, वो ओल्ड पेंशन स्कीम पर ना बोले, वो मणिपुर पर ना बोले, वो आयुष्मान घोटाले पर ना बोले, वो महंगाई पर ना बोले, वो सिलेंडर के बढ़ते दाम पर ना बोले, वो किसान बिल पर ना बोले, वो शिक्षा पर बात ना करें, वो बेरोजगारी पर बात ना करें।
प्लीज आवाज कर दीजिएगा जी। हम्म हम्म हम्म
इस कारण सिर्फ और सिर्फ वैमनस्यता के कारण आम आदमी पार्टी के नेताओं को परेशान किया जा रहा है।
तो मतलब अगर दिनेश अरोड़ा ने कोई खुलासा किया तो ईडी चुप बैठी रहे, आप ये कह रहे हैं?
नहीं, कोई तथ्य हो, एक व्यक्ति जिसको गिरफ्तार करती है सीबीआई, ईडी गिरफ्तार करती है, उस पर आरोप तय करती है, बाद में वही व्यक्ति फिर आरोपों से बरी भी हो जाता है।
हाँ, अच्छा, तो फिर वो गिरफ्तार भी तो होता है दोबारा।
फिर से सीबीआई प्लान करती है कि लगता है कुछ स्टोरी में झोल रह गया, फिर से ईडी प्लान करती है, फिर से उसको गिरफ्तार करती है, फिर उसको ये करती है कि हम तुमको सरकारी गवाह बना रहे हैं।
अगर दिनेश अरोड़ा ये कह रहे हैं कि संजय सिंह ने ही सबसे मुलाकात करवाई, 32 लाख रुपए का चेक दिलवाया, तो फिर मतलब आप ये कह रहे हैं कि ईडी सब कुछ जान के भी अनजान बनी रहती है।
नहीं, ईडी 32 लाख रुपए का चेक, 32 लाख रुपए का चेक कहाँ गया सर? उसकी कोई तथ्य तो रखी ईडी। वो 32 लाख रुपए का चेक किसके नाम था? एक और सुकेश तिहाड़ जेल में है, तो कोई भी बयान दे देता है तो बिल्कुल पूरा।
मैं ये तस्वीर दिखा रहा हूं, बकायदा वो कह रहे हैं कि फक्कड़ हाउस में ईडी का स्वागत है। आप ही तो चुनौती दे रहे थे, ईडी ने स्वीकार कर ली, अब लेने के देने पड़ गए आपको।
जी नहीं, स्वागत तथ्यों के साथ था, स्वागत वैमनस्यता के आधार पर नहीं था। सीबीआई, ईडी, सीबीआई, जितनी भी भारत की जांच एजेंसियां हैं, आम आदमी पार्टी का एक एक कार्यकर्ता, एक एक नेता ईमानदारी के साथ राजनीति करता है।
हाँ
ईडी, सीबीआई, NarendraModi जी की जितनी भी संस्थाएं हैं, सबका स्वागत है।
रमन जी, चलिए ठीक है, ईडी, सीबीआई, IT ये सब इनके कहने पर चलती है, आप कह रहे हैं तो मैं मान लेता हूं।
खूब जांच करा लें। अरविंद केजरीवाल जी पर कितनी सीबीआई की जांच हुई?
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, कोर्ट को तो मानते हो कि नहीं?
बिल्कुल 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 सर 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 एक ईडी के बारे में एक तथ्य और रखना चाहूंगा।
सुनिए मेरी बात, एक मिनट रुकिए ना, कोर्ट को मानते हो कि नहीं इतना बता दो रमन जी। कोर्ट को मानते हो, अदालत को?
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। उसी कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट का घेरा,
अदालत को मानते हो। अब रुको एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, उसी अदालत ने फरवरी से मनीष सिसोदिया को जमानत नहीं दी, आप बोलिए
जी जी, उसी अदालत ने ईडी के जो निदेशक हैं संजय मिश्रा, उनको जबरन हटाने का आदेश दिया है।
क्यों नहीं मिली?
मैं शब्द उपयोग कर रहा हूं, जबरन हटाने का आदेश दिया है
सर मैं आपसे यह पूछ रहा हूं कि फरवरी से मनीष सिसोदिया को जमानत क्यों नहीं मिली?
उसी अदालत ने।
रमन
उसी अदालत ने जमानत।
जी मेरी सवाल नहीं समझ में है,
जी जी
मैं कोर्ट की बात कर रहा हूं, कोर्ट को तो मानते हो ना?
जी जी, मैं भी उसी कोर्ट की बात कर रहा हूं सर।
भले ही कुछ नेता कहते थे हम अनार्किस्ट हैं, अब छोड़ दीजिए अनार्किस्ट वाली बात, मैं ये कह रहा हूं कि कोर्ट को मानते हो तो कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को जेल नहीं दी, या तो बोलो कि हम कोर्ट को भी नहीं मानते, हम कोर्ट से भी ऊपर है।
जी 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 जी। कोर्ट बेल का मसला कोर्ट में है, बेल मिलेगी और कोर्ट में जो जांच चल रही है उस जांच का निर्णय भी आ जाएगा।
हाँ
लेकिन उसी कोर्ट ने उसी
सर, मैं आपसे वही कह रहा हूं, 6 महीने हो गए, सत्येंद्र जैन सालों साल जेल में रहे, आपने उनको मंत्रालय देकर रखा। चलिए कोई बात नहीं, एक मिनट पवन गोयल साहब, एक मिनट, एक मिनट।
जी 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 delhi कोर्ट, मैं delhi हाई कोर्ट की बता दूं सर, जिस जज ने सत्येंद्र जैन के जमानत की अर्जी पास की थी, उस जज का रातों रात ट्रांसफर कर दिया गया।
हाँ सर, किसी को तो मानो, अब ये अब कम ना ना इतना मत, कम से कम किसी को तो मानो, है ना।
कोर्ट की ये स्थिति है। कोर्ट
एक मिनट पवन गोयल साहब, तो जो बोलेगा वो अंदर जाएगा।
एक तथ्य उसी कोर्ट का।
रमन जी एक मिनट, पूरा मौका आपको दिया, एक मिनट रुक जाइए आप, पहले पवन गोयल, फिर मैं दो मेहमान और हैं। पवन गोयल साहब, गोयल साहब मेरी आवाज आ रही है आपको? पवन गोयल साहब का फोन कनेक्ट नहीं है, प्लीज कनेक्ट करिएगा। मनीष सिसोदिया जी,
जब मैं बोलूँ तो थोड़ा स्लो चलाना, ठीक है?
मनीष सिसोदिया जी जेल में है, सत्येंद्र जैन जेल में रहे लेकिन जमानत नहीं मिली। अब इसके इतर मनीष गुप्ता जी, रमन जी कह रहे हैं अत्याचार हो रहा है जी, जो बोलेगा उसको अंदर डाला जा रहा है, संजय सिंह पर अत्याचार हो गया।
देखिए, अभी 2-3 दिन में 3-4 घटनाएं हुई है। पहली घटना संजय सिंह के रेड, संजय सिंह गिरफ्तार। दूसरी घटना लालू प्रसाद यादव को लैंड फॉर जॉब घोटाले में बेल मिल गई। तीसरी घटना सुखप्रीत खैरा को पंजाब में आम आदमी पार्टी सरकार ने गिरफ्तार कर लिया। चौथी घटना भाजपा नेता मनप्रीत बादल के पीछे आम आदमी पार्टी की पुलिस पड़ी हुई है, पंजाब की पुलिस, और उन्हें गिरफ्तार करना चाहती है। अगर हम इंडिपेंडेंटली देखें तो हमें एक बात समझ आती है कि हमें प्रशासन को, हमें जो है जुडिशरी को भरोसा करना ही पड़ेगा। मानो प्रशासन कुछ किसी को लीनिएंट कर सकता है कहने पर, किसी काम की स्पीड तेज कर सकता है, पर ऐसा नहीं हो सकता है कि है कुछ नहीं और चूहा बना दिया। भाई मैं ये मान सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी आम आदमी पार्टी के पीछे पड़ी होगी और उनके केस जल्दी जल्दी खुल रहे होंगे, लेकिन मिट्टी से चूहा थोड़ी बना दिया। चूहा तो होगा भाई, रिश्वत तो ली होगी संजय। अगर सुखप्रीत खैरा गिरफ्तार हुए हैं तो पुलिस के पास, अधिकारी के पास कुछ तो एविडेंस होंगे ना। तो ये स्वीकार करने में कोई गुरेज नहीं होनी चाहिए। उसी तरीके से लालू प्रसाद यादव को बेल मिली है,
नहीं मनीष जी, यही तो बात कही जा रही है कि भाई जो शख्स दिनेश अरोड़ा, पहले उसे गिरफ्तार किया जाता है, फिर वो बाइज्जत बरी हो जाता है, फिर वो सरकारी गवाह बन जाता है, फिर गिरफ्तारी हो जाती है, ये सब कुछ।
तो वही मैं कह रहा हूं, ऐसे में आम आदमी पार्टी को समझदारी दिखाते हुए इससे पल्ला झाड़ना चाहिए और उन्हें कहना चाहिए कि संजय सिंह हमारी पार्टी में नहीं है।
अच्छा
जब वो दोष मुक्त होकर निकलेंगे हम फूल मालाओं से उनका स्वागत करेंगे। मनीष सिसोदिया हमारी पार्टी में नहीं है, जब वो फ्री होंगे तो हम उन्हें बाइज्जत पार्टी में लेंगे। तो कहीं ना कहीं मैं समझता हूं आम आदमी पार्टी को आज अपने सम्मान को बचाने की बात करनी है, जिस स्टैंडर्ड को अरविंद केजरीवाल ने सेट किया था।
ठीक, रमन जी रिएक्ट करना चाह रहे हैं, फिर पवन जी और भूदेव जी आपके पास आ रहा हूं। रमन जी, सुना आपने मनीष जी जो कह रहे हैं कि भैया पहले ही ये साफ कर देते थे कि हमारे इनसे कोई लेना देना नहीं, जब पाक साफ होकर आएंगे तो इनको मंत्रालय भी देंगे और मंत्री भी बनाएंगे।
जब कोई जांच एजेंसी, तिलक जी, जब कोई जांच एजेंसी वैमनस्यता के आधार पर किसी के रिमोट कंट्रोल से संचालित होकर कार्य करती है, तब ये स्थिति उत्पन्न होती है। तब कहा जाता है कि ये कोई जांच नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ आवाज को दबाने का एक माध्यम है।
मनीष जी का ऑडियो उठा सकते पीसीआर?
इसी आप कोर्ट की बात कर रहे हैं, माननीय सुप्रीम कोर्ट का ही बयान है, माननीय सुप्रीम कोर्ट का ही वर्डिक्ट है।
कितने दिन झूठ चलाओगे? पूरे शीला दीक्षित से लेकर चिदम्बरम तक, जेटली से लेकर गडकरी तक सबको आपने करप्ट बताया, सब जगह
मैं 11 जुलाई की बात बता रहा हूं सर। जबरन जबरन ईडी के डायरेक्टर संजय मिश्रा जी को कार्यालय खाली करने का आदेश दिया गया।
अब आपको शर्म नहीं आती, इनको माफी, इनको झूठ बोलकर आपने सत्ता ले ली, अब कह रहे हमारे देश में ऐसे करो।
सरकार चाहती थी, सॉलिसिटर जनरल ने कहा भी कि इनका कार्यकाल नवंबर तक बढ़ाया जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जबरन इनको पद
यानी आपके लिए दो तरह के कानून बनेंगे, एक आम आदमी पार्टी के लिए, भारत देश के लिए। नहीं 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 नहीं, ये गलत बात है,
एक मिनट पवन
से हटाया, 14
शर्म आती।
गोयल साहब, पवन गोयल साहब, पवन गोयल साहब, एक मिनट, आप ऑडियो आ रहा है पवन जी आपको मेरा?
सितंबर तक की तारीख दी। जिस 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 संस्था के डायरेक्टर
एक मिनट रमन जी, एक मिनट, पवन जी को और भूदेव जी को जोड़ दूं। पवन जी अब आ रहा है मेरा ऑडियो? पवन जी क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? पवन जी, पवन जी मेरा ऑडियो आ रहा है आपको? ऑडियो चेक करिए प्लीज पवन जी का। भूदेव भाई आपको तो ऑडियो पहुंच रहा है ना? भूदेव जी मेरी आवाज आ रही है ना?
बिल्कुल क्लियर आ रही है।
भूदेव जी आपको बहुत बहुत मुबारक हो सर।
नहीं, किस बात की मुबारक?
सर आपने आरोप लगाए थे, ईडी ने एक्शन लिया?
नहीं देखिए तिलक जी, नहीं बिल्कुल देखिए मैं क्या बोलता हूँ, आप चीजों को समझने की कोशिश कीजिए।
नहीं, आपने लगाए थे आरोप। हाँ हाँ समझाइए प्लीज।
अगर कोई आरोप है उसकी जांच होनी चाहिए, लेकिन इसमें मंशा क्या है वो भी हमें समझनी होगी।
नहीं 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 नहीं, मैं उस पर जा ही नहीं रहा।
आज
मैं तो कह रहा हूं कि आपको मैंने इसलिए मुबारकबाद दी क्योंकि आपने आरोप लगाए, ईडी ने एक्शन लिया और संजय सिंह गिरफ्तार हो गए। अगर मैंने कोई तथ्य गलत बोला हो, झूठ बोला हो, तो आप बोलिए कि हाँ झूठ बोल रहे हो।
नहीं, आरोप लगाए तो उसकी जांच होनी चाहिए ना, जांच करिए ना।
हाँ तो जांच तो हुई
जांच का तरीका क्या है? ये कोई जांच का तरीका है क्या?
नहीं, कैसे होगी जांच?
आज तिलक जी, आज
आपने तो आरोप झूठे लगाए थे
नहीं, आरोप बिल्कुल देखिए जांच होनी चाहिए। इसका मतलब ये नहीं है कि पूरे विपक्ष को आप डरा करके रखा है। संजय सिंह जी की बात है नहीं, हमने तो आरोप सुनिए, हमने तो आरोप
भूदेव भाई, जांच ये बड़ा ये ना ना जलेबी नहीं, जलेबी नहीं। आरोप आपने लगाए, जांच बीजेपी ने, जांच मोदी सरकार ने करवाई और संजय सिंह गिरफ्तार हुए।
तिलक जी, आरोप तो तिलक
मनीष जी मैंने एक भी तथ्य झूठ बोला, ये कह रहे कि ये
जी आरोप तो मोदी, मैं क्या कह रहा हूँ, मोदी जी हर जनसभा में जाते हैं, किसी पर आरोप लगाते हैं, उसके बाद में वो जब बीजेपी में आ जाता है तो उसकी जांच ही नहीं होती है।
मनीष जी का ऑडियो।
आप ये बताइए ना, खुद देश का प्रधानमंत्री किसी पे आरोप लगाता है, उसके बाद जब वो बीजेपी ज्वाइन कर लेता है तो उस पर फिर वो जांच क्यों नहीं होती है?
उगलते बन रहा है ना निगलते बन रहा है। अरे आपको समझ नहीं आ रहा है कि बोले क्या। इतनी इतनी हताशा की स्थिति है कांग्रेस में कि उनका नेता गिरफ्तार हो जाता है, वो बेचारे बुराई नहीं कर पा रहे।
इसका भी जवाब दे, मांग लो इनसे। देश के प्रधानमंत्री जब किसी पे आरोप लगाए, चाहे वो हेमंत विश्व शर्मा हो, चाहे वो महाराष्ट्र की बात हो, चाहे वो मध्य प्रदेश की बात हो, कहीं की बात हो, हर जगह जब मोदी जी आरोप लगाते हैं, अगले दिन जब वो बीजेपी में आ जाता है तो उसकी जांच तो नहीं होती है।
सुखपाल खैरा गिरफ्तार हो गए, आपके मुंह से चूड़ी निकल रही है। अरे इतने मोदी विरोध में ना गिरो, इतने मोदी विरोध में ना गिरो कि मुंह में खाओ कुछ, बताओ कुछ।
उसको क्यों नहीं ईडी जाती है, उसको क्यों नहीं पकड़ के जेल में डालते हैं?
एक मिनट भूदेव भाई, आप सीधा सीधा बताइए ना, या तो ये आरोप झूठे हैं, ये बोलिए कि आरोप झूठे हैं, या फिर ये बोलिए कि ईडी की कार्रवाई गलत है। दोनों में से एक मामले है, क्या क्या गलत है, क्या बोलते हो बताओ, आप बताओ।
तिलक जी, जो सवाल है उस सवाल के आधार पर उसको समझने की कोशिश करो।
हाँ हाँ समझाओ।
आरोप भी लगे, जांच भी होनी चाहिए, किसी पे भी आरोप लगे। हम कहते हैं हमारे नेता राहुल गांधी जी पर अगर कोई आरोप लगाता है तो जांच करवाइए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तुम बेवजह डरा करके, धमका करके आज विपक्ष को आप दबाने की कोशिश करो।
हाँ गिरफ्तार, अरे कहीं गिरफ्तार थोड़ी कर लोगे आप जांच के नाम पे। ये राजनीतिक सौदा कर रहे हो, बस आप बयान दे दो और आप फ्री हो जाओ, ऐसा थोड़ी होगा।
अरे पवन जी, अरे
अब जांच हुई तो गिरफ्तार कर लिया, ये कांग्रेस की सरकार थोड़ी है जो सुविधा करेगी हम।
मनीष जी, मनीष जी, मनीष जी, आप बीजेपी के प्रवक्ता हो क्या?
मनीष जी एक मिनट,
मनीष जी, आप बीजेपी के प्रवक्ता हो या राजनीतिक विश्लेषक हो?
अरे लो, अरे लो,
क्या आ गए इसमें? आप बोलने ही नहीं दे रहे हो। जब भी बोलता हूँ आप बीच में ही बोलते हो। राजनीतिक विश्लेषक का काम होता है जब आपसे पूछा जाए तो समझाइए। ये काम तो प्रवक्ताओं का है कि बीच में दूसरे प्रवक्ता को बोलने न दे, जैसे बीजेपी के नहीं बोलने देते हैं। आप पहले मैंने समझा रहा था तब भी आप बोले, इस बार भी तो आप बीजेपी के प्रवक्ता निकलवाइए ना।
अच्छा मनीष जी पे गुस्सा मत हो, एक मिनट एक मिनट, मनीष जी पे गुस्सा, भूदेव भाई
नहीं, इससे बीजेपी के प्रवक्ता सुन रहे हैं, लेकिन मनीष जी को पता नहीं कहाँ से हर बात में बीच में बोलना।
एक मिनट भूदेव, मैं मेरे सवाल का जवाब दीजिए ना भूदेव जी, मेरे सवाल का। मैंने आपसे पूछा आरोप झूठे हैं,
मैं जवाब दे रहा हूँ ना, मैं तिलक जी आपके सवाल का जवाब दे रहा हूँ।
हाँ मैंने एक ही जगह पे सुई अटकी हुई है, आरोप झूठे हैं तो बोलो ये आरोप झूठे हैं, मैं इस डिबेट को यहीं खत्म करूंगा।
तिलक जी मैंने क्या कहा, मान लीजिए कोई आरोप लगाता है, मैं कहता हूं कि आप पे आरोप लगाए तिलक जी भ्रष्टाचारी हैं।
हाँ हाँ
अरे भैया उनकी जांच करवाओ, आपके हाथ में सरकारी एजेंसियां हैं, आप जांच करवाइए, आप देश के लोगों को बताइए कि ये भ्रष्टाचारी है कि नहीं है।
ठीक ठीक, आरोप आपने लगाए थे कि नहीं लगाए थे, अब ये बताओ।
अब हेमंत विश्व शर्मा को आप मोदी जी भरी सभा में हजारों लोगों के सामने बोलते हैं।
मनीष गुप्ता जी की दिलचस्पी यह है कि आरोप लगाए किसने थे, बस इतना बताओ।
मैं क्या कह रहा हूँ तिलक जी, मैं क्या कह रहा हूँ, आरोप मोदी जी लगाते हैं लेकिन उनकी जांच नहीं करवाते क्योंकि वो भारतीय जनता पार्टी में आ गए।
हाँ क्या
अरे भैया जिस पे आप आरोप लगा रहे हो जांच लगाइए और साबित कीजिए कि ये सही है कि नहीं है।
मुझे लगा कि आज आप खुश होगे कि भैया आपने जो आरोप लगाए वो सिद्ध होते हुए दिखाई दे रहे हैं, आप इस बात को नाराज हो रहे हो।
नहीं, नाराज नहीं हो रहे।
हाँ,
देखिए किसी पे भी आरोप लगाए, मैं कहता हूँ हमारे नेता राहुल गांधी जी पे भी अगर आरोप लगते हैं तो उनकी भी जांच करवाओ।
या तो आपने आरोप झूठे लगाए भूदेव भाई, या तो आप लोगों ने झूठे आरोप लगाए संजय सिंह पर, आपने आम आदमी पार्टी से माफी मांगनी चाहिए, आपने झूठे आरोप लगाए,
देश के लोगों को पता चलनी चाहिए, ये लोकतंत्र है। देखिए नहीं, क्यों माफी मांगनी चाहिए, क्यों माफी मांगनी चाहिए, किस बात के झूठे आरोप?
आपने झूठे आरोप लगाए।
नहीं, आरोप लगाए उसकी जांच करवाओ ना, लेकिन बेवजह डराना धमकाना इस तरह से बंद करो।
नहीं, शराब घोटाला हुआ था कि नहीं हुआ था? शराब घोटाला हुआ था कि नहीं हुआ था?
विपक्ष को आप नहीं, विपक्ष को आरोप तो मैं कह रहा हूँ हेमंत विश्व शर्मा पे भी लगे आरोप, तो इधर महाराष्ट्र में आरोप नहीं लगे।
शराब घोटाला हुआ कि नहीं हुआ?
आप वहां ईडी भेजा, वहां पुलिस भेजी क्या, उनको जेल में डाला क्या, उनसे पूछिए तो सही, पूछिए ना।
भूदेव शर्मा, शराब घोटाला हुआ कि नहीं हुआ? शराब घोटाला हुआ कि नहीं हुआ? शराब घोटाला हुआ कि नहीं हुआ?
नहीं, मैं क्या कह रहा हूँ, अगर मैं कहता हूँ, हाँ मैं कहता हूँ आरोप लगाए शराब घोटाला हुआ है, लेकिन उसकी जांच हुई क्या, जांच हुई क्या, जांच करवाइए, जांच नहीं, जांच करवाइए।
क्या कह रहे हैं आप? हुआ ना? नहीं तो जांच तो हो रही है, और क्या हो रहा है?
अगर वास्तव में जो भी हो, क्योंकि आरोप लगे हैं उसकी जांच होनी चाहिए, देश के लोगों को पता चलना चाहिए, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी का हो।
पवन गोयल साहब जुड़े, पवन गोयल साहब जुड़े, पवन जी को कनेक्ट करिए।
लेकिन
मनीष जी फटाफट आप पहले, पवन जी बहुत देर से,
एक तरफा कार्रवाई करना इस देश के लोकतंत्र को खतरे में डालना है।
मनीष गुप्ता जी कुछ कह रहे हैं, मनीष गुप्ता जी का ऑडियो रहेगा।
मनीष जी ये भी बोलिए।
मेरा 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 विचार ये है कि अगर सुखपाल खैरा की गिरफ्तारी पर कांग्रेस आम आदमी पार्टी पर प्रश्न नहीं उठा पा रही तो इस बार पर भी प्रश्न नहीं उठाएं, या तो खुशी मनाएं या कहें कि जांच ही तो हो रही है, उन्होंने प्रश्न पूछा, उन्होंने जवाब नहीं दिया, उन्होंने गिरफ्तार कर लिया, ये नॉर्मल बात है।
मनीष जी आप तो ये बताइए कि मोदी आरोप लगाते हैं।
अब इस राहुल गांधी से सवाल पूछेंगे, राहुल गांधी जब राहुल गांधी गिरफ्तार हो जाएंगे, उसमें क्या खास बात है? अरे देश में कानून का राज है, चलने दो, क्या दिक्कत है? आप स्वीकार दो इस बात को।
ओके मनीष जी, भूदेव जी गुस्सा हो गए भूदेव भाई, लेकिन गुस्सा नहीं, एक मिनट, बहुत देर से गोयल साहब बड़ी मुश्किल से जुड़े हैं, एक मिनट रुकिए ना
तिलक जी, तिलक जी, तिलक जी, नहीं तिलक जी, आरोप तो 2G spectrum के भी लगे थे, आरोप तो कोयला घोटाले के भी लगे थे, आरोप तो विनोद राय जी ने भी बहुत लगाए थे, लेकिन उनको सुप्रीम कोर्ट में माफी मांगनी पड़ी।
सर। सर या तो आप बोलिए वो झूठे आरोप थे जो आपने लगाए, तो मैं कहूं कि हाँ ये झूठे आरोप थे। आप एक बार बोल दीजिए ये झूठे आरोप थे।
बस नहीं, जब तक उसकी जांच नहीं हो जाती, पूरी तरह क्लियर नहीं हो जाता, तो हम क्यों बोल रहे हैं?
अरे तो आप ही ने तो आरोप लगाए भूदेव भाई, मैं वही तो कह रहा हूं। या तो ये बोलो कि मैं झूठ बोल रहा हूं,
जांच करवाइए ना। आप जांच नहीं करवा रहे बल्कि विपक्ष को डराने का काम कर रहे हैं कि आप भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो, फिर आपके ऊपर कोई ईडी नहीं जाएगी, कोई सीबीआई नहीं जाएगी।
ठीक है, ओके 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 ओके, यानी आपने शराब घोटाले के आम आदमी पार्टी पर झूठे आरोप लगाए आप ही के मुताबिक।
आज लोकतंत्र को खत्म करने का प्रयास कर रहे हैं आप लोग।
ओके एक मिनट, पवन गोयल साहब,
नहीं, मैं तिलक जी, ये तो मैंने नहीं कहा कि झूठे आरोप लगाए,
तो सर या तो बोलिए आरोप सच्चे हैं झूठे हैं, चित भी मेरी और पट भी मेरी।
नहीं, मैंने जो बोला उसका जवाब चाहिए ना। मैंने कहा कि आरोप झूठे लगाए या सच्चे लगाए, मैंने ये कहा कि उसकी जांच करवाइए, देश के लोगों को पता चलना चाहिए कि आरोप झूठे हैं या सच्चे हैं, ठीक है ना।
एक मिनट, पवन गोयल साहब जुड़ गए। पवन गोयल साहब मेरा ऑडियो आ रहा है अब आपको?
जैसे 2G spectrum की पता चली कि वो बिल्कुल झूठा था, जैसे पता चली कोयला घोटाला बिल्कुल क्लीन चिट मिली, जैसे विनोद राय जी ने सुप्रीम कोर्ट में माफी मांगी, ऐसे देश के लोग।
एक मिनट एक मिनट, पवन गोयल साहब मेरा ऑडियो आ रहा है अब आपको? पवन गोयल जी क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? पवन गोयल साहब, पवन जी प्लीज अगर मेरा ऑडियो आ रहा है तो फोन, पवन जी लग रहा है पवन जी तक संपर्क नहीं हो पा रहा। पवन जी मेरी आवाज आ रही है आपको? पवन जी कनेक्ट नहीं हो पा रहे। रमन जी अपनी बात रखिए, फिर मैं कोशिश कर रहा हूं पवन जी तक जुड़ने की। रमन जी ये विषय वही है, अब सवाल ये खड़े हो रहे हैं कि आप लोग कहते हो कि भगत सिंह की पार्टी है हम, हैं भगत सिंह की पार्टी हो ना।
जी
और एक बात मुझे आज तक नहीं समझ में आती कि जिस जिसको केजरीवाल जी सर्टिफिकेट देते हैं कट्टर ईमानदारी का, वही सबसे पहले रडार पर आता है।
जी जी।
जैसे कि सत्येंद्र जैन, उन्होंने कहा मेरे सारे कागजात देख लिए, सब कुछ ओके है, कोई दिक्कत नहीं। मनीष जी यही कहा था ना, वो फिर गिरफ्तार हो गए। मनीष सिसोदिया जी को कहा, उन्होंने कहा कि ये तो भगत सिंह है, कोई दिक्कत नहीं, हम लड़ेंगे, हम पीछे नहीं हटेंगे जी, वो भी गिरफ्तार हो गए। फिर उन्होंने कहा संजय सिंह है, वो भी गिरफ्तार हो गए। मतलब जिनको वो कट्टर ईमानदारी का सर्टिफिकेट देते हैं वो गिरफ्तार हो जाते हैं। चक्कर क्या रमन जी?
तिलक जी, आपने एक बात कही कि आम आदमी पार्टी कहती कि हम भगत सिंह की पार्टी हैं।
हाँ
हम बिल्कुल दावे के साथ कहते हैं कि हम भगत सिंह के पद चिन्हों पर चलने वाली पार्टी हैं।
हाँ, तो फिर डरो मत, ना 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 ना, फिर डरना नहीं चाहिए।
हम बिल्कुल बिल्कुल तिलक जी, डर नहीं है, ये डर नहीं है, ये डर नहीं, ये ऐसा घोटाला है।
हाँ, जब कर नहीं तो डर नहीं रमन जी, जब कर ही नहीं तो डर नहीं है ना, तो फिर डरो मत।
बिल्कुल बिल्कुल डर नहीं है। हमारे आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह जी ने भी आज जब गिरफ्तारी दी तो उनके चेहरे पर मुस्कान थी।
हाँ, आप पवन जी जुड़ गए, मेरे ऑडियो आ रहा पवन जी?
वो जब
अब
ईडी जब उनको गिरफ्तार करके ले जा रही थी तो उनके चेहरे पर मुस्कान थी। ये साबित करता है कि हमको डर नहीं है। ये लाख हमने तो खुद, संजय सिंह जी ने खुद अपने घर के बाहर एक पोस्टर लगाया था, जो आपने अभी उसमें दिखाया भी पोस्टर, वो कि फक्कड़ हाउस में स्वागत है, फक्कड़ हाउस में ईडी का स्वागत है।
नहीं, मैं दिखा रहा हूं, फक्कड़ हाउस में स्वागत है आपका। एक पवन जी, अब मेरा ऑडियो आ रहा है? पवन जी तक ऑडियो नहीं जा रहा।
हमने खुद पोस्टर लगाया था उस चीज को लेकर। तो ये डर नहीं है सर, ये एक ऐसा घोटाला है जिसकी कोई ट्रेल नहीं है।
पवन जी
आज तक ईडी ने इसमें, ईडी और सीबीआई ने मिलकर इस पर 100 छापे कर लिए।
ऑडियो आ रहा है मेरा आपको?
100 छापे के बावजूद भी ईडी को कहीं से कुछ नहीं मिला। अगर 100 करोड़ का घोटाला था, कुछ बरामदगी होती, कोई ट्रेल तो मिलती कि ये पैसा यहाँ से आया, पैसा इसको दिया गया। कोई सबूत नहीं है, कोई तथ्य नहीं है।
रमन जी, रमन जी, रमन जी, मैं कुछ अच्छी के बयान है आम आदमी पार्टी के, वो प्ले करिएगा, कनेक्ट कर रहे हैं पवन जी को, जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
पैसा आया, 100 करोड़ आया, 100 करोड़ गया कहाँ?
कुछ बयान होंगे, मैं अपने सहयोगी से चाहूंगा प्लीज प्ले करिएगा उन बयानों को। पवन जी का जुड़ना बहुत जरूरी है, प्लीज प्ले करिए। प्लीज आम आदमी पार्टी के बयान अगर हम प्ले कर सकते हैं प्लीज प्ले करिए।
सिंह जी को गिरफ्तार किया है, वो गिरफ्तारी भी बिना किसी सबूत के की गई है। ये गिरफ्तारी क्यों हुई है संजय सिंह जी की? इसलिए नहीं कि कोई सबूत है, इसलिए नहीं कि कोई शराब घोटाला हुआ है, इसलिए नहीं कि एक पैसे का भी भ्रष्टाचार का खुलासा कर पाई है ईडी और सीबीआई। आज संजय सिंह जी का अरेस्ट सिर्फ इसलिए हुआ है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को अपने खिलाफ आवाज उठाने वालों से डर लगता है, आम आदमी पार्टी से डर लगता है, संजय सिंह से डर लगता है। हम ये देख रहे हैं कि केंद्र सरकार की जो ये बौखलाहट है, जो ये हार की बौखलाहट है, अब इस प्रकार की तानाशाही के रूप में सामने आ रही है। हमने कल ही देखा कि देश के जाने माने पत्रकारों के घर पर रेड हुई, उनको डिटेन किया गया, उनके फोन ले लिए गए, उनके लैपटॉप ले लिए गए। क्यों? क्योंकि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ आवाज उठाते हैं।
कल शाम को हमने देखा भारतीय जनता पार्टी को और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को अपने खिलाफ आवाज उठाने वालों से डर लगता है, आम आदमी पार्टी से डर लगता है, संजय सिंह से डर लगता है। हम ये देख रहे हैं कि केंद्र सरकार की जो ये बौखलाहट है, जो ये हार की बौखलाहट है, अब इस प्रकार की तानाशाही के रूप में सामने आ रही है। हमने कल ही देखा कि देश के जाने माने पत्रकारों के घर पर रेड हुई, उनको डिटेन किया गया, उनके फोन ले लिए गए, उनके लैपटॉप ले लिए गए। क्यों? क्योंकि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ।
तो संजय सिंह गिरफ्तार, अब किस पर लटकी तलवार? सीधा रुख करेंगे अपने मेहमानों की तरफ। पवन जी, अब मेरी आवाज आ रही है आपको? पवन जी, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं अब? पवन जी, पवन जी, मेरी आवाज आ रही है अब आपको?
बिल्कुल क्लियर आ रही है तिलक जी।
पवन जी, बहुत देर कर दी जुड़ते जुड़ते आपने, लेकिन जुड़ गए आप, आपकी आवाज अब पहुंच रही है मेरे तक। अब मेरी आवाज अगर आपको आ रही है तो ये कह रहे हैं कि भाई जो बोलेगा वो अंदर जाएगा।
जी तिलक जी, आज देश की कट्टर बेईमान पार्टी का एक और कट्टर बेईमान संजय सिंह सलाखों के पीछे है। वो क्यों? ये कोई ईमानदारी की वजह से नहीं। दिनेश अरोड़ा जिसका नाम लिया जा रहा है, इस बात से तो ये झूठ नहीं बोल सकते कि संजय सिंह दिनेश अरोड़ा को नहीं जानते या अरविंद केजरीवाल जी दिनेश अरोड़ा को नहीं जानते। वो सीबीआई ईडी का विटनेस है। इसमें कुछ बातें और जाननी होगी चैनल के माध्यम से, इंडिया वॉइस के। जब इन्होंने आबकारी नीति बनाई तो इन्होंने कुछ एविडेंस रखे सेंट्रल गवर्नमेंट के सामने और सरकार के सामने कि हम एक नीति बनाने जा रहे हैं जिससे कि दिल्ली सरकार को फायदा होगा। 9800 करोड़ के राजस्व की बात हुई, आए सिर्फ 1600 करोड़। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात, इन्होंने ड्राई डे को 21 दिन के बदले में 3 दिन में कर दिया। कोरोना काल के अंदर 144 करोड़ रुपए का वेव ऑफ कर दिया। साउथ की कंपनी से 100 करोड़ रुपए। ये एविडेंस मैं नहीं बोल रहा, ये सीबीआई ईडी है जो कोर्ट में रखे गए हैं। तीसरी एक और सबसे महत्वपूर्ण बात, आप किसी भी चीज में कोई क्राइम करते हैं या कोई सजा आपको मिलती है तो दो विटनेस दिए जाते हैं आपकी गारंटी के लिए, अगर आपको जमानत मिलती है तो। बार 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 मैं एक पल को विपक्ष की बात को ये मान लेता हूं कि सीबीआई और ईडी भारतीय जनता पार्टी का तोता है। क्या हाई कोर्ट भी भारतीय जनता पार्टी का तोता है? क्या सुप्रीम कोर्ट भी भारतीय जनता पार्टी का तोता है? इनको जमानत और बेल नहीं मिल रही, इनके पास एविडेंस नहीं है। सरकार के पास, सुरक्षा एजेंसियों के पास ये एविडेंस है कि इन्होंने इसमें घोटाला किया है, तभी इनको नहीं मिल रहे। एक और बात,
हाँ।
जिस तरीके से आम आदमी पार्टी के अभी सर्टिफिकेट दे रहे थे, हम डरते नहीं, हम कुछ नहीं करते, हम ये नहीं करते, हम वो नहीं करते, हमसे कट्टर ईमानदार कोई नहीं है। जन लोकपाल बिल बनाने से पहले इन्होंने जनता से वादा किया था, जन लोकपाल बिल बनाएंगे, जो भ्रष्टाचारी होगा उसमें जेल में डाल देंगे। एक और महत्वपूर्ण बात, 27 लोगों के खिलाफ इन्होंने आरोप के लिए चार्जशीट दाखिल की थी। सबसे पहले शीला दीक्षित, राहुल गांधी जी, इनको उनके जीजा जी रॉबर्ट वाड्रा जो डीएलएफ, एक सेकंड और, सिर्फ एक सेकंड और, एक सेकंड और, ये बात उससे जुड़ी हुई है इसलिए मैं बता रहा हूँ।
पवन जी, हाँ हाँ,
रॉबर्ट वाड्रा डीएलएफ के जीजा जी, सोनिया गांधी जी, टाटा बिरला अंबानी, नितिन गडकरी, सतीश उपाध्याय, सलमान खुर्शीद, ऐसे 27 नेता थे जिनके खिलाफ केवल आरोप लगाए थे बट कोर्ट में नहीं गए थे। ये मैं एग्जांपल जानबूझ के दे रहा हूँ, ये मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि इनके पास एविडेंस नहीं थे। लेकिन यहाँ तो इनके पास एविडेंस है ना, कोर्ट में क्यों नहीं जा रहे? क्योंकि इनको पता है कि ये फंसे हुए हैं पूरा सर्कल। और सीबीआई ने 21 बंदों पे एफआईआर दर्ज कर दी है, खाली मनीष सिसोदिया नहीं है, उनके साथ 20 लोग और हैं। जी तिलक जी प्लीज बताएं।
सर सवाल पूछ लूं अब?
जी मैं उत्तर दूंगा।
हाँ पवन जी, एक बात जानना चाह रहा हूं, जिस दिनेश अरोड़ा का आप जिक्र कर रहे हैं, दिनेश अरोड़ा का, उसके बारे में कुछ और जानकारी आपको हासिल होगी उम्मीद करता हूं।
जी मेरे पास तो इस बात की कोई जानकारी नहीं है। सीबीआई और ईडी ने कोई चोरी छिपे तो उनको बंद किया नहीं है। अगर संजय सिंह की पैरवी कर रहे हैं, सुनिए तो आप दिनेश अरोड़ा की मेरे से जानकारी ले रहे हैं, जाहिर सी बात है 15 महीने से सत्येंद्र जैन,
नहीं, एक मिनट,
जानकारी नहीं, ईडी के पास भी उनकी कोई जानकारी नहीं।
मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन बंद है, तो उनके पास एविडेंस आए होंगे ना।
दिनेश अरोड़ा
अपनी बातें रखी होगी ना।
दिनेश अरोड़ा के बारे में ईडी के पास भी कोई जानकारी नहीं है।
एक मिनट, रमन जी आप कोर्ट में बात करिएगा ना, एक मिनट, एक मिनट।
सिर्फ हमारे भाजपा।
दिनेश अरोड़ा पहले जिसे गिरफ्तार किया गया उसकी कोर्ट से रिहाई होती है, रिहाई होने के बाद वो सरकारी गवाह बनता है और फिर उसकी गिरफ्तारी होती है और उसी बिना पर संजय सिंह को गिरफ्तार किया जाता है। पवन जी।
जी तो आप कानून की प्रक्रिया पर सवाल उठा रहे हैं क्या?
मैं तो सिर्फ पूछ रहा हूं सवाल आपसे, ये संजोग है।
मैं भी उसी सवाल का उत्तर दे रहा हूं।
आप नाराज क्यों हो रहे हैं?
आप सर सुनिए, पहली बात तो मैं नाराज नहीं हो रहा।
हाँ।
आपके सवाल से ये चीज दिखाती है कि ये भाजपा, वो जो सरकार और जो कोर्ट है ना, कोर्ट और सरकार दोनों अपनी अपनी जगह अलग अलग है।
इसमें कोर्ट की प्रक्रिया की बात ही नहीं है कुछ।
बिल्कुल कोर्ट की प्रक्रिया है। वो उनको रिहाई कहाँ से मिली? कोर्ट से। सजा कहाँ से मिल रही है? कोर्ट से।
नहीं, गिरफ्तार किसने किया था?
गिरफ्तार भारतीय जनता पार्टी ने किया था तिलक जी।
मैंने तो आपसे ये कहा ही नहीं कि बीजेपी ने किया गिरफ्तार।
यही तो मैं कह रहा हूँ आपसे। आप एक बात देखिए, ये पहले सुप्रीम कोर्ट पे भी सवाल उठाते थे, लेकिन जब अध्यादेश में इनके फेवर में फैसला आ गया तो
पहले रमन जी आप, फिर मैं भूदेव जी आपके पास आऊंगा। आ रहा हूं मनीष जी, आ रहा हूं आपके पास। रमन जी बोलिए, क्या कहना चाह रहे थे?
तिलक जी, जैसा कि भाजपा के प्रवक्ता साथी ने कहा कि उनको जानकारी नहीं है कि ये दिनेश अरोड़ा कौन है, ये बिल्कुल सच बात है। खुद ईडी और सीबीआई को भी जानकारी नहीं कि दिनेश अरोड़ा कौन है, उसके बारे में कोई तथ्य नहीं है। सिर्फ ये बताया गया कि ये एक व्यापारी है, उसको पकड़ के लाए, गन पॉइंट पे उससे कुछ बयान दिलवाया जा रहा है। उससे बोला जा रहा है कि अब तुम संजय सिंह का नाम ले लो, उससे बोला जा रहा है अब तुम मनीष सिसोदिया का नाम ले लो, उससे बोला जा रहा है तुम सत्येंद्र जैन का नाम ले लो, उससे बोला जा रहा है तुम अरविंद केजरीवाल का नाम ले लो।
तिलक जी इनके सामने हो रहा है क्या सारा काम जितनी चोरी का सारा, इनसे पूछो आप।
वो बोल देता है, वो कह देता है कि हाँ मैं इनसे मिला उनसे मिला। ये अकेला ऐसा घोटाला है। भाजपा के साथ ही बता दे, इस <coughs> मैं भाजपा के साथ ही से एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ, आप ये बता दीजिए कितने करोड़ का घोटाला है, आप ये बता दीजिए। मैं इसमें तीन अलग अलग बयान कोट करके आपको बता सकता हूँ। आप ये बता दीजिए कितने करोड़ का घोटाला है। 1 रुपए की बरामदगी, 1 रुपए, ये ऐसा घोटाला है जिसमें कहते हैं कि 100 करोड़ का घोटाला है।
अच्छा मैं एक ही सवाल पूछूंगा आपसे, एक सवाल ही पूछूंगा आपसे मैं, आप तो तीन पूछोगे, मैं केवल एक ही पूछूंगा आपसे।
कोई कभी कभी ईडी आई आती नहीं बोले 80 करोड़ का घोटाला है।
तो फिर आपके हिसाब से कट्टर ईमानदार है ना?
भाजपा के नेता कहते हैं 300 करोड़ का घोटाला है। 1 रुपए की बरामदगी इस पूरे मामले में अभी तक नहीं हुई है।
आपके हिसाब से कट्टर ईमानदार है? फिर मेरी बात सुनिए, आपके हिसाब से मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन और संजय सिंह तीनों कट्टर ईमानदार है ना?
सीबीआई
एक ही सवाल पूछ रहा हूँ
बिल्कुल डंके की चोट पर कहते हैं हम ईमानदार, राजनीति भी पूरी ईमानदारी के साथ करते हैं।
आप। तो फिर आपको हाई कोर्ट से सुनिए, बिल्कुल ठीक है, मुझे पता है चोर चोरी करने के बाद आपको कभी चोर कहता ही नहीं है, तो फिर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से जमानत क्यों नहीं मिल रही? आप एविडेंस प्रूफ नहीं कर पा रहे।
सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई ईडी के डायरेक्टर, उसी माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ईडीआई के डायरेक्टर
चैनल पे बैठ के रोज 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 नए नए झूठ परोसते हो। अरे झूठ बोलना बंद करो, ये झूठ की राजनीति से जनता उब गई है, ये झूठ की राजनीति से जनता जवाब देगी आपको।
को साफ बोला था कि मोदी सरकार जानबूझकर इस अधिकारी को बार बार इसका कार्यकाल विस्तार कर रही है।
आपके हिसाब से तो रॉबर्ट वाड्रा भी चोर थे, आपके हिसाब से तो सोनिया गांधी भी चोर थी, आपके हिसाब से तो राहुल गांधी भी चोर थे, आपके हिसाब से तो नितिन गडकरी भी चोर थे, आपके हिसाब से टाटा बिरला अंबानी भी चोर थे।
इसीलिए कार्य विस्तार किया जा रहा था ताकि लगातार उसके द्वारा विपक्ष के नेताओं को परेशान किया जा रहा है। जो भी व्यक्ति भाजपा में आके शामिल हो जाता है, अजीत पवार हो, शुभेंदु अधिकारी हो, हेमंत विश्व शर्मा हो, जो भी अधिकारी भाजपा में आके शामिल हो जाता है वो बिल्कुल
आज वो ईमानदार हो गए हैं। आप सर्टिफिकेट दोगे कौन ईमानदार है कौन बेईमान है? देश की न्यायाधीश पर तुम्हें यकीन नहीं है तिलक जी, इनको देश की न्यायपालिका पर यकीन ही नहीं है।
एक मिनट
दूध का धुला हुआ हो जाता है।
ये अपना ही सर्वे करते हैं, अपनी रिपोर्ट कार्ड पेश करते हैं,
लेकिन विपक्ष का नेता
पवन गोयल साहब, रमन जी
खुद ही को बेईमान खुद
को
एक
ही को ईमानदार।
परेशान किया जाता है।
मिनट, एक मिनट, एक गुस्सा नहीं, एक मिनट भूदेव जी,
एक मिनट, एक गुस्सा नहीं, एक भूदेव जी,
एक
एक मिनट भूदेव जी,
एक मिनट भूदेव जी, एक बात मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ, मेरा ऑडियो आज बहुत गूंज रहा है, कल भी गूंज रहा था।
एक बात मैं आपसे जानना चाह रहा हूं, मेरा ऑडियो आज बहुत गूंज रहा है, कल भी गूंज रहा था। एक बात मैं जानना चाह रहा हूं आपसे, जरा समझाइएगा।
एक
मैं आपकी बात मान लेता हूं, जैसे पंजाब में आपके विधायक के खिलाफ एक्शन हुआ, ऑडियो नहीं आ रहा आपको? प्लीज भूदेव जी का ऑडियो।
प्लीज भूदेव जी का।
नहीं, क्लियर आ रहा है, अभी आ रहा है।
जी भूदेव भाई, मैं ये कह रहा हूं कि पंजाब में आपके विधायक के खिलाफ एक्शन हुआ, ड्रग माफिया होने का आरोप लगा ना उनपे। केजरीवाल के जो साथी हैं, भगवंत मान की सरकार ने आपके विधायक को गिरफ्तार किया, ड्रग माफिया होने का आरोप है, ड्रग माफिया है आपके विधायक, ये आरोप है। मेरी बात समझ रहे हैं ना आप? अब इसके इतर ये जो गिरफ्तारी हुई है, मेरी बात को समझिएगा, इस बात को, गिरफ्तारी हुई है, आप इससे नाराज हैं, तो यानी कि कल परसों तरसों कभी भी संदीप दीक्षित के नेतृत्व में आप लोग सड़कों पर उतरोगे, राइट?
ये तो इंडिया गठबंधन के खिलाफ अन्याय हुआ ना।
तिलक जी, अब मैं इसका जवाब,
हाँ जी हाँ, बिल्कुल दीजिए।
तिलक जी
हाँ, मुस्कुराइए मत, ये बहुत गंभीर मसला है।
नहीं, बिल्कुल
आपको सड़कों पर उतरोगे ना आप।
बिल्कुल, देखिए गंभीर मसला है, इसमें कोई दो राय नहीं।
हाँ हाँ,
मैंने अभी भी कहा कि अगर कोई भ्रष्टाचारी है, कोई ड्रग माफिया है, तो उसके खिलाफ जांच होनी चाहिए। अगर वो वास्तव में है तो कार्रवाई होनी चाहिए, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो, अगर गलत कर रही है तो उसके खिलाफ खड़ा होना पड़ेगा।
नहीं नहीं, संदीप दीक्षित जी के नेतृत्व में आप लोग सड़कों पर उतरोगे ना।
अगर केंद्र सरकार गलत कर रही है तो उसके खिलाफ खड़ा होना पड़ेगा।
मैं आपकी बात, एक मिनट एक मिनट एक मिनट,
ये कोई बात नहीं होती, नहीं, ये कोई बात नहीं होती कि आप अगर केंद्र सरकार गलत करे तो शांत रहिए, आम आदमी गलत करे तो बोलिए, आम आदमी पार्टी अगर गलत करे तो बोलिए।
मैं आपके साथ हूं भूदेव भाई, एक मिनट तो रुको,
ये गलत है।
एक मिनट भूदेव जी, एक मिनट, मैं अपने सहयोगी से चाहूंगा एक मिनट।
अगर गलत के खिलाफ कोई भी गलत करे,
भूदेव शर्मा कह रहे हैं कि हम लोग इंडिया गठबंधन होने के नाते संदीप दीक्षित जी के नेतृत्व में सड़कों पर उतरने वाले। ये ब्रेकिंग लगवा दूं भूदेव भाई?
तिलक जी आप अपनी जो आपकी इच्छा है, आपका चैनल है, चाहे ब्रेकिंग लगवाओ कुछ भी लगवाओ, हमने जो कहा वो आपने नहीं, आपने सुना ही नहीं।
हाँ नहीं नहीं, आप बोलोगे तो चलवा देता हूं अभी।
मैंने क्या कहा, अगर गलत आम आदमी पार्टी करती हो, कोई भी पार्टी करती है, तो उसके खिलाफ खड़ा होना पड़ेगा।
क्या कहा?
अगर कोई ड्रग माफिया है, अगर कोई शराब माफिया
नहीं तो खड़े होगे ना आप।
अच्छा ये बताइए, शीला दीक्षित करप्ट है या नहीं है?
है, तो अगर उसकी जांच होनी चाहिए। अगर वो वास्तव में अगर गुनहगार कार्रवाई होनी चाहिए, तो क्या बात है, तो लोग लेकिन अनावश्यक रूप से किसी के प्रति कार्रवाई की जाती है तो उसके खिलाफ आवाज उठाना सभी का कर्तव्य है।
शीला दीक्षित करप्ट है कि नहीं है, ये बताइए। चलिए अच्छा बताइए भूदेव जी, शीला दीक्षित करप्ट है या नहीं है?
मैं कहता हूँ मीडिया को भी आवाज उठानी चाहिए, क्योंकि आज चाहे केंद्र सरकार जिस तरह का रवैया अपना रही है, लोकतंत्र को खत्म करने का काम कर रही है, आज संस्था है उन पर किसी का भरोसा नहीं रह गया है।
मनीष गुप्ता कुछ कह रहे हैं। मनीष जी प्लीज जल्दी से, फिर मैं पवन जी को वक्त दूंगा।
देश के लोगों से अगर ये पूछते हो कि सीबीआई की जांच करवाए तो वो क्लियर मना कर देते।
मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि कांग्रेस के नेता बता दें कि सुखपाल खैरा करप्ट है या नहीं है, शीला दीक्षित करप्ट है या नहीं है, पी चिदम्बरम करप्ट है या नहीं है, ये मनप्रीत बादल करप्ट है या नहीं है, मुझे बता दीजिए।
मनीष जी, आपको बीजेपी प्रवक्ता लिखवा लीजिए। मनीष जी, अरे मनीष जी, आप बीजेपी प्रवक्ता लिखवाइए पहले, राहुल जी का छोड़िए, राहुल जी का छोड़िए, आप तो मोदी जी का सोचिए कि जब उन पर जांच होगी तो इस देश के सबसे बड़े भ्रष्टाचारी निकलेंगे वो।
अरे शीला दीक्षित करप्ट है या नहीं है बता दो ना, तो बता दो ना। अरे कमाल कर रहे हो यार आप। आपसे एक चीज पूछी जा रही है, आपके नेता के बारे में पूछ रहा हूँ, आपके नेता के बारे में पूछ रहा हूँ, क्या शीला दीक्षित करप्ट है या नहीं है?
इस देश के सबसे बड़े अगर भ्रष्टाचारी कोई है तो वो हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, क्योंकि इस देश में अडानी जी के साथ मिलकर के सबसे बड़ा भ्रष्टाचार, आज तक का सबसे बड़ा भ्रष्टाचार देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है।
अरे भाई मैं पूछ रहा हूँ, संदीप दीक्षित पूछ रहे हैं मेरी माँ करप्ट है या नहीं है बताओ।
मैं कहता हूं उनको तो जेल में डालना चाहिए, उनसे बड़ा कोई भ्रष्टाचारी नहीं है।
अच्छा चलिए बताइए। अच्छा एक बार बात पूछता हूँ, क्या राहुल गांधी ने घोटाला किया है कि नहीं किया बताओ चलो।
जितने भी भ्रष्टाचारी हैं उनको शरण देने का काम ही वही कर रहे हैं। जितने भ्रष्टाचारी हैं उनको शरण देने का काम कर रहे हैं नरेंद्र मोदी जी।
अच्छा जांच करवाई कि नहीं? अरे भाई मैं ये पूछ रहा हूँ, क्या राहुल गांधी ने 1 लाख रुपए में 5 लाख जो करोड़ की संपत्ति ले ली या नहीं ले ली बताओ?
मनीष जी, भारतीय जनता पार्टी के अघोषित प्रवक्ता जी, मैं बता रहा हूं आपको,
करप्शन किया कि नहीं किया राहुल गांधी ने बताओ।
वो अमित शाह जी के लड़के ने ले ली ना 18 कितना 5 18 गुना 18,000 गुना कितने हुए?
अरे मैं जो बता रहे भाई, आप कह रहे पूछ रहे हो, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, क्या शीला दीक्षित करप्ट है?
अरे अमित शाह जी के लड़के से पूछिए ना, 15,000 करोड़ रुपए का भी घर खरीदा है, कितने का खरीदा है मुंबई में। अमित शाह जी के लड़के को पूछिए कितना कितना घोटाला कर रहे हैं, उनका कितना मुनाफा बढ़ रहा है, पूछिए ना उनसे।
अरे क्या शीला दीक्षित करप्ट है कि नहीं है? अरे यार, अरे आम आदमी पार्टी के साथ सरकार बनाने वालों, आम आदमी पार्टी के साथ सरकार बनाने वालों, कुछ तो शीशे में देखना छोड़ो।
जितने भ्रष्टाचारी हैं वो bjp में और मोदी जी की शरण लिए हुए हैं। सबसे बड़े भ्रष्टाचारी हैं मोदी जी।
तुम्हारी नेता का वो करप्ट कहता रहा और तुमने उसकी सरकार को मदद की, और उस तुम्हारी नेता को वो चोर कहता रहा, तुम्हारे नेता को वो चोर कहता रहा, तुम उसके खिलाफ खड़े नहीं हो पाए। शर्म नहीं आती कांग्रेस पार्टी को?
नहीं, शर्म तो
अपनी पार्टी के लोगों को प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहे।
मनीष जी, शर्म तो आपको करनी चाहिए कि आप एक राजनीतिक विश्लेषक हो या फिर एक bjp के प्रवक्ता हो।
अब आपको उसकी पार्टी के नेता गिरफ्तार है, आपको बुरा लग रहा है। आपसे ज्यादा तो निकृष्ट कोई देखा ही नहीं मैंने।
मनीष जी, आपको शर्म नहीं आती है कि आप राजनीतिक विश्लेषक हो या bjp के प्रवक्ता हो? पहले तो आप उस पर शर्म करो। हमें तो इस पर ही शर्म आती है कि आज जो राजनीतिक विश्लेषक है उनका काम जो होना चाहिए वो आज वो नहीं कर रहे हैं।
शर्म आती है, शर्म आती है तो आंखों में कपड़ा बांध लो।
पत्रकारों का जो काम होना चाहिए आज पत्रकार वो काम नहीं कर रहे हैं। सबसे बड़े दुख की तो ये बात है, लोकतंत्र को खत्म करने का काम तो यही लोग कर रहे हैं। शर्म तो इन लोगों पे आती है, देश के लोग शर्म कर रहे हैं, देश के 140 करोड़ लोग शर्म कर रहे हैं इस बात पे कि देश के प्रधानमंत्री जो सबसे बड़े भ्रष्टाचारी हैं उनके साथ ये अपराधी मिले हुए हैं, चाहे वो राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर हो, चाहे कई पत्रकारों के तौर पर हो, चाहे सरकारी संस्थाओं में जो है, ये सब ये शर्म तो इस बात पे आ रही है।
एक मिनट भूदेव जी, अच्छा भूदेव, अच्छा मैं बोल देता हूं भूदेव जी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मैं बोल देता हूं, एक मिनट भूदेव भाई, एक मिनट, आपके अपना क्यों ब्लड प्रेशर क्यों हाई कर रहे हो?
शर्म तो हमें जाने किस किस पे आ रही है, लेकिन कह नहीं पा रहे हैं। जब इसका खुलासा होगा, जब इनकी जांच होगी तो पता चलेगा। कहते हैं ना कि जब एक समुद्र में जब एक बड़ा जहाज डूबता है तो ये सारे चूहे उतर उतर के भागते हैं। तो यही होगा, जिस दिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार जाएगी तो ये जितने भी चूहे हैं, जो आज राजनीतिक विश्लेषक हो, पत्रकार हो, जो आज गोदी मीडिया बने बैठे हैं, वो सब उतर उतर के भागेंगे।
हाँ हाँ हाँ, ओके, एक मिनट, अच्छा ओके ओके, आप भूदेव भाई इतना इतना गुस्सा मत हो, अब मैं बोल देता हूं, एक मिनट भूदेव भाई जी का ऑडियो नीचे।
मैं बता रहा हूं आपको, क्योंकि भ्रष्टाचार ज्यादा दिन तक नहीं चलता है, सत्यता आखिर सामने आती है।
अब भूदेव जी एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मनीष जी आप सवाल मत पूछिए भूदेव जी से, ओके मैंने बोल दिया भूदेव जी, मैंने बोल दिया मनीष जी को, आप सवाल नहीं पूछेंगे आपसे, आप गुस्सा मत हो, ओके ओके, मत पूछिएगा मनीष जी, सवाल मत पूछेगा भूदेव जी से, कांग्रेस से कोई सवाल मत पूछे, मैंने बोल दिया भूदेव जी, एक मिनट।
और एक नहीं।
पवन गोयल जी, पवन गोयल जी, संजय सिंह की गिरफ्तारी है, ये लिस्ट है मेरे हाथ में, पढ़ूं सर?
हाँ जी बताइए ना।
एक एक करके मैं पढ़ता हूं, एक एक करके कुछ नाम है, क्योंकि संजय सिंह की गिरफ्तारी सबसे बड़ी खबर है। कुछ तस्वीरों का जिक्र है, कुछ नामों का जिक्र है, प्लीज प्ले करते रहिएगा साथ के साथ। संजय सिंह गिरफ्तार हुए ईडी की रडार पर, संजय सिंह का नाम।
देश की सबसे बड़ी खबर। अब इसके बाद संजय राउत, सत्येंद्र जैन, आम आदमी पार्टी, शिवसेना। इसके बाद सोनिया गांधी, हेमंत सोरेन, अनिल परब, शिवसेना उद्धव गुट। हेमंत सोरेन जेएमएम के चेहरे, मुख्यमंत्री। इसके साथ साथ अजीत पवार, अनिल देशमुख, अभिषेक बनर्जी, टीएमसी, अनिल देशमुख एनसीपी, कीर्ति चिदम्बरम, छगन भुजबल, नवाब मलिक। अब ये चेहरे जो हैं, क्योंकि मसला अजीत पवार का भी है, पी चिदम्बरम, फारूक अब्दुल्ला, मनीष सिसोदिया, ये चेहरे आपके सामने। अब पवन जी को प्लीज स्क्रीन पर ले आइए। पवन जी, ये मैंने कुछ नामों की लिस्ट पढ़ी है, अभी कुछ और आंकड़े हैं, एक एक करके मैं आपके सामने रखूंगा। ये कह रहे हैं ईडी का एक्शन जो है विपक्ष के नेताओं को टारगेट करके किया जा रहा है, जो आरोप विपक्ष लगा रहा है। एक आंकड़ा मैं आपके सामने रख रहा हूं, 2004 से लेकर 2022 121 नेताओं पर ईडी का एक्शन हुआ और महज और महज 115 विपक्ष के नेता। यह संजोग है या प्रयोग है? पवन जी, आंकड़ा गलत तो नहीं? पवन जी।
जी जी, मैं जवाब दूंगा अब। जी, वो 115 नेताओं की जो लिस्ट दिखा रहे हैं वो पहले से ही राजनीति में सक्रिय हैं, जैसा आपने कहा 2004 से सरकार आई, सरकार ने अपना नैतिक जिम्मेदारी से काम किया।
2014 से 22 का जिक्र किया सर मैंने।
2014 से 2022 की बात कर लेते हैं लेकिन इसमें 115
जी। 121 में से 115 विपक्ष के नेता।
जो 115 नेता हैं वो 2014 के बाद तो नेता बने नहीं होंगे तिलक जी, पहले से ही नेता होंगे। तो पहले की सरकारों में जो भ्रष्टाचार हुआ, अब जो केंद्र की ईमानदार मोदी सरकार आई उसने भ्रष्टाचारियों पर कार्य करना शुरू कर दिया।
अच्छा।
और सीबीआई और ईडी जैसी जांच एजेंसियों ने प्रूफ लाकर उनको अरेस्ट करने की नैतिक जिम्मेदारी समझी, उस तरीके से किया। तीसरी बात, जब देश के अंदर निचली अदालत, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट है, जिस सुप्रीम कोर्ट के अंदर आप 370 के खिलाफ भी जाते हैं, राम मंदिर के खिलाफ भी जाते हैं, राफेल के खिलाफ भी जाते हैं, आप वैक्सीन के खिलाफ भी जाते हैं।
अच्छा, अजीत पवार, एक मिनट, एक मिनट, अजीत पवार, छगन भुजबल, ये भ्रष्टाचारी है कि नहीं?
अच्छा, एक चीज और देखिए, बड़े मजे की बात।
नहीं, ये सवाल का जवाब एक मिनट
और दूंगा अजीत पवार पे ही। अजीत पवार के सवाल का जवाब अजीत पवार पे ही दूंगा, Tilak Chawla के जवाब पे नहीं दूंगा सर। सुनिए प्लीज, मेरा कहने का मतलब है मैं अजीत पवार के नाम को श्री Tilak Chawla में कन्वर्ट नहीं करूंगा, मैं अजीत पवार का जवाब अजीत पवार पे ही दूंगा, मैं ये कहना चाह रहा हूँ।
मतलब मतलब अजीत पवार को ही दोगे? अजीत पवार भ्रष्टाचारी नहीं है आप?
आप एक बात तो सुनिए, उसका जवाब दे रहा हूँ मैं अजीत पवार पे ही।
हाँ, हाँ।
मैं कह रहा हूँ कि अजीत पवार भारतीय जनता पार्टी ने आरोप लगाए, ठीक,
सुबह 6 बजे दिन दिन निकलने
और कांग्रेस की सरकार, एनसीपी की सरकार और शिवसेना की सरकार उन्हें बार बार कट्टर ईमानदार घोषित करती रही, और जैसे ही वो भाजपा में के साथ गठबंधन में आ गए फिर उन्होंने कट्टर बेईमान कहना शुरू कर दिया अजीत पवार को।
नहीं, वो तो आप भी कहते थे ना।
तो सुन लीजिए पूरी। अब आप चाहो कि जो उत्तर आप चाहते हो वही मैं बोलूं, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना तिलक जी।
नहीं नहीं पवन जी, आप तो अपना ही उत्तर देंगे ना, मैं कैसे आपको बोलूंगा आप ये बोल दीजिए।
जब आप सुनेंगे नहीं तो मैं अपना उत्तर कैसे दूंगा?
हाँ
मेरी बात पूरी होने से पहले कट लगा दिया आपने।
एनसीपी को
सर मैं
नहीं अजीत पवार जी
नेचुरल करप्ट पार्टी कहा था, एनसीपी को नेचुरल करप्ट पार्टी कहा था।
ये कह रहा हूँ, हाँ सर प्लीज, मैं ये कहना चाह रहा हूँ,
ये नरेंद्र मोदी जी का बयान है, शिवसेना का बयान नहीं है ये। वही अजीत पवार, उसी नेचुरल करप्ट पार्टी के अजीत पवार जब भाजपा में शामिल हो जाते हैं, पूरी तरह से पाक साफ हो जाते हैं, कोई कार्रवाई नहीं की जाती।
तो फिर कहा है अगर तो फिर आप मानते हो कि एनसीपी नेशनल करप्ट पार्टी है? आप तिलक जी एक हेडलाइन चला दीजिए, आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता एनसीपी को नेशनल करप्ट पार्टी मानते हैं क्योंकि मोदी जी ने कहा था।
शुभेंदु अधिकारी
आप ये हेडलाइन चला देंगे? आप मानते हो आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता, आप मानते हो एनसीपी नेशनल करप्ट पार्टी है? आप इस चैनल पर जवाब दीजिए, नेशनल चैनल पर बैठे हो। तिलक जी आप मेरे बिहाफ पर सवाल पूछ लिए, इसका मतलब ये मानते हैं तो फिर एनसीपी के साथ गठबंधन क्यों किया हुआ इन्होंने?
नहीं, ये नेशनल, बिल्कुल बिल्कुल इसी
या तो आप मोदी जी की बात पर यकीन कर लीजिए या एनसीपी की बात पर यकीन कर लीजिए।
नहीं, मोदी जी को खुद अपनी बात पे यकीन नहीं है क्या?
अरे भाई साहब, ये झोला छाप प्रवक्ता आ जाते हैं, कट्टर ईमानदार की पैरवी करते हैं और इन पे शराबकारी नीति पे जब इन पे घोटाले सामने आते हैं तो फिर तभी तो जनलोकपाल बिल नहीं बनाया आपने।
बताइए आप नेशनल चैनल पे बैठ के ये स्वीकार कर लीजिए कि नरेंद्र मोदी जी रैलियों के दौरान जो भी बोलते हैं वो सब झूठ होता है।
आपने जनलोकपाल बिल क्यों नहीं बनाया?
आप इसी नेशनल चैनल पे स्वीकार कर लीजिए कि नरेंद्र मोदी जी रैलियों के दौरान जो आरोप लगाते हैं वो सब झूठे होते हैं, वो सब झूठे होते हैं।
देखिए तिलक जी, आम आदमी पार्टी ने पहले ही कहा था हम 24 घंटे में जेल में डाल देंगे, दिल्ली पुलिस हमारे पास नहीं है, बाई कोर्ट डाल देंगे।
आप स्वीकार कर लीजिए।
क्या हुआ? खुद ही भ्रष्टाचार में लिप्त हो गए।
नेचुरल करप्ट पार्टी जिसको बोला उसको शामिल कर लिया।
मैं आपको 11 नाम आम आदमी पार्टी के नेताओं के गिनवा सकता हूँ यहाँ बैठे बैठे, लेकिन ये उस बात को भी नहीं मानेंगे।
शारदा चिट फंड घोटाले में जिस शुभेंदु अधिकारी को भर भर के आरोप लगाए, जिस शुभेंदु अधिकारी के खिलाफ, उनको जिस दिन <coughs> बीजेपी में शामिल किया पाक साफ हो गए।
वो भी एविडेंस है इनके। देखो एसीपी पंजाब के स्वास्थ्य मंत्री सिंगला रंगे हाथ रिश्वत लेते हुए पकड़े गए, इनकी निगम पार्षद रंगे हाथ रिश्वत लेते हुए पकड़ी गई, ताहिर हुसैन मास्टरमाइंड, अमानतुल्लाह खान इनका मंत्री, बैड करेक्टर हिस्ट्री शूटर, वो इनकी पार्टी में है।
आपकी ईडी, आपकी सीबीआई, जिस संवैधानिक संस्थाओं को भाजपा ने अपने राजनीतिक उपयोग के लिए पूरी तरह से पंगु बना दिया है।
मेरे पास ऐसे ऐसे क्या 40 करोड़ की रिश्वत लेते हुए इनके विधायक पकड़े गए।
सिर्फ
आप कितने नाम गिनवाओगे? सिसोदिया नहीं, पूरी की पूरी टीम है।
ठीक, पवन जी, पवन जी ओके, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, रमन जी जवाब दीजिएगा, एक मिनट आ रहा हूं मनीष जी आपके पास।
और सुनिए, मजे,
मैं इस पूरे मसले को लेकर 3 सवाल आपसे एक एक करके पूछूंगा पवन जी, आपसे उम्मीद करूंगा कि उसके उत्तर देंगे, पूरा देश आपको सुन रहा है। ठीक, पहला सवाल आपसे मेरा ये, चलिए आपने कहा अजीत पवार पर जवाब नहीं देता मैं, कोई बात नहीं, मत दीजिए, लेकिन मेरा सवाल आपसे ये, गोयल साहब, पहला सवाल आपसे, पहला सवाल और एक मिनट भूदेव जी सवाल पूछ लूं, बीच में कोई मत कूदिएगा, मेरी उम्मीद है आप तीनों से सवाल सुनिएगा, पवन जी इसका उत्तर देना चाहते हैं। पूरे देश को यह बताइए कि पिछले 9 साल में कितने बीजेपी नेताओं के खिलाफ ईडी, सीबीआई, IT ने एफआईआर दर्ज की? केवल 3 बीजेपी नेताओं के खिलाफ।
बहुत बढ़िया सवाल है।
पहला सवाल।
हाँ, पहले सवाल का उत्तर दे रहा हूँ। 36 के अंदर से केवल 7 राज्यों में भाजपा की अपने दम पे सीएम है और 14 या 15 राज्य ऐसे हैं जिसके अंदर भाजपा के सहयोगी के साथ सरकार है। 22 राज्य इनके पास ऐसे हैं जिसके अंदर इनके और इनके गठबंधनों की सरकार है। इन्होंने भाजपा के किसी नेताओं पे कार्रवाई क्यों नहीं की? इनकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है।
बहुत अच्छी बात।
ऐसा नहीं है कि केंद्र शासित देश है, केंद्र शासित राज्य है, वो तो अपने सेल्फ के है ना। तिलक जी, इनकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है ना। महाराष्ट्र के अंदर 3-3 पार्टियों की सरकारें थी ना।
केंद्र सरकार ने किसी bjp नेता के या सहयोगी दल के नेता के खिलाफ कोई एफआईआर दर्ज की हो?
बता रहा हूँ क्यों। अगर bjp का कोई भी कट्टर बेईमान नेता था तो क्यों हाई कोर्ट में नहीं गए 22-28 गठबंधन की पार्टियां? ये 22-22 राज्य के सीएम क्यों नहीं गए सुप्रीम कोर्ट में? क्यों नहीं गए सीबीआई और ईडी पे? आप तिलक जी, आप ये सवाल पूछे तो आप ही चले जाते हो किसी भाजपा नेता के खिलाफ एप्लीकेशन लेके कि इन्होंने भ्रष्टाचार किया।
पवन जी, आप मुझसे क्यों नाराज हो जाते हैं?
सवाल का उत्तर है तो फिर आपको मेरी नाराजगी लग रही है।
नहीं, आप कह रहे हो कि आप चले जाते। सर, मैं ईडी सीबीआई IT नहीं हूं ना।
मैंने ये बात इसलिए पूछी क्योंकि ये सवाल आपका उनसे पूछना बनता था। अगर भाजपा का कोई कट्टर बेईमान नेता था।
अच्छा, सवाल आपसे ना पूछूं मैं?
नहीं, मेरे से पूछो।
हाँ।
तो मेरे साथ साथ उनसे भी तो पूछो।
नहीं, मैं पूछ रहा हूँ ना, ऐसा नहीं है कि पवन जी आपसे सवाल नपना सबके लिए बराबर है। एक मिनट रुकिए ना, मेरा दूसरा सवाल आपसे ये, अभी वैसे ही भूदेव शर्मा कह रहे थे, वो पता नहीं कौन कौन सी मीडिया का नाम ले रहे थे। दूसरा सवाल आपसे मेरा, कितने bjp नेताओं के घर पर ईडी, आईडी और सीबीआई के छापे पड़े और गिरफ्तारी हुई? यह मेरा दूसरा सवाल। कृपया 3 नेताओं के नाम बताइए।
बिल्कुल ठीक है। आप एक बात बताइए, ये तो भारतीय जनता पार्टी और देश के लिए बड़े सौभाग्य की बात है आपने ऐसा सवाल पूछा। ये देख लिए कि 3 नेताओं के नाम नहीं है कि वो कट्टर बेईमान है। और सुनो कितने मजे की बात है, 28-28 पार्टियों की 22-22 राज्यों में सरकार है, वो भी नहीं निकाल पाए।
आप ये कह रहे हैं कि कोई बेईमान नहीं है?
जी, तो आप बता दिए, अगर है तो फिर आप क्यों नहीं गए सीबीआई ईडी में?
तो सर जांच करवाएंगे तभी तो पता चलेगा कौन बेईमान है कौन नहीं। आरोप तो आप ही ने लगाए हैं कईयों के ऊपर।
आप सुनिए, अब आप सुन लीजिए तिलक जी, तो ये 22-22 राज्यों के सीएम इतने कमजोर हैं कि भारतीय जनता पार्टी पे आरोप ही नहीं लगा सकते। मोदी जी को 92 बार गालियां दे सकते हैं।
आप ये वैलिड सवाल उठा रहे हैं, मैं इस सवाल का जवाब लूंगा। मेरा तीसरा सवाल आपसे, तीसरा सवाल, ऐसे कितने नेता हैं जिनके ऊपर पहले ईडी, सीबीआई, IT के केस थे और bjp ज्वाइन करने के बाद उनकी कभी कोई गिरफ्तारी नहीं हुई? तीसरा सवाल, उम्मीद करता हूं तीसरे सवाल का उत्तर देंगे आप।
बिल्कुल, मैं तो दोनों सवालों के भी उत्तर दे, मैं तीसरे का भी उत्तर दूंगा। आप एक बात बताइए, सीबीआई और ईडी पे पहले जिन जिन नेताओं पे रजिस्टर्ड केस थे और उसके बाद भाजपा में आ गए, आप तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ये कह रहे हैं कि भाजपा एक गंगा है और उसके अंदर जो भी आएगा धुल जाएगा।
सर मैंने नहीं कहा, मैंने तो सिर्फ आपसे पूछा, आप तो एक्शन ले रहे हैं ना भ्रष्टाचार के खिलाफ, तो ऐसे 3 नेता तो होंगे जो आपको ज्वाइन करने के बाद उनको आपने समझ रहे हैं ना मेरी बात?
बिल्कुल समझ रहा हूं मैं उसी का उत्तर दे रहा हूं।
जी
अगर वो भ्रष्टाचारी थे तो उन पार्टियों में क्या कर रहे थे? अगर वो आज भाजपा में भ्रष्टाचारी है तो फिर यही सवाल खड़ा होता है कि जो देश का विपक्ष है मोदी जी के खिलाफ, राम मंदिर के खिलाफ, 370 के खिलाफ, राफेल
हाँ, यानी जो आपके साथ आएगा वो भ्रष्टाचार मुक्त हो जाएगा।
भाषा कर रहे हैं। मतलब फिर मैं कहूंगा कि तिलक जी आप चले जाइए फिर कोर्ट में उनके खिलाफ कि आप भ्रष्टाचारी को आपने क्यों रख लिया, तो फिर मैं आपसे बोलूंगा कि भ्रष्टाचारियों को उन्होंने क्यों रखा हुआ था जो पहले की सरकारों में थे।
अच्छा ठीक, मतलब ये जिम्मेदारी Tilak Chawla की है।
तिलक जी ऐसे तो ये टिट भी आपकी और पुट भी आपकी।
Okay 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 Pawan ji, okay. मैं भूदेव भाई ये बात पवन जी की बात से 100% सहमत हूं, 100% सहमत हूं। और मनीष जी गलत होऊंगा, रमन जी गलत होऊंगा तो आप लोग करेक्ट करिएगा। मैं 100% सहमत इसलिए हूं इस मामले को लेकर, छोड़ दीजिए राजनीतिक दल, राजनीतिक पार्टी। भूदेव शर्मा, कितने राज्यों में आपकी सरकार है, है कि नहीं? नाम लूं अच्छा लगेगा। आपने तमाम बड़े बड़े नेताओं पर, bjp के नेताओं पर यह कहा कि ये भ्रष्टाचारी, इनकी फाइल खोलें। कितने गए अंदर? वहां तो पवन गोयल नहीं रोक सकते आपको कि रोक सकते हैं?
नहीं, बिल्कुल
आप अगर बता पाए, क्योंकि मैंने उनसे एक एक करके सवाल पूछे, ये गोदी मीडिया, ये रोंदी मीडिया, ये मेरे बस की नहीं है। भूदेव भाई जानते हो मैं ये सब काम नहीं करता हूं, जो नपना है सबके लिए बराबर। अब बताओ कितने 3 bjp नेताओं के खिलाफ जिस पर आपने एक्शन लिया हो, बताओ,
तिलक जी, राजस्थान में जो भी जिसके खिलाफ भी, जो भी जिस पे भी आरोप लगे उनके खिलाफ कार्रवाई हो, कईयों के खिलाफ।
नाम लेकर बताओ आप।
सुनिए, मैं बता रहा हूँ, आप सुन तो लीजिए।
जी।
हिमाचल में, कर्नाटक में भी देखना आप, जल्द से जल्द इनके ऊपर कार्रवाई होगी जितना इन्होंने भ्रष्टाचार करवा रहे हैं।
रमन सिंह पर घोटाले का आरोप लगाया, कहां है रमन सिंह? वसुंधरा राजे पर आरोप लगाए, कहां है वसुंधरा राजे? मेरे साथ नहीं खेल पाओगे भूदेव शर्मा, एक एक करके नाम लूंगा, नाम गिनवाते जाओ।
नहीं, पहले बिल्कुल तिलक जी, मुझे ये बताओ कि सरकारी संस्था किसके पास है? ईडी सीबीआई का उपयोग तो ये
वाह, ये पुलिस किस काम की है? ये पुलिस किस काम की है?
चाहिए।
कैसी बात कर रहे हो भूदेव भाई, पुलिस किस काम की है?
सीबीआई क्या कर रही है?
कोरोना भ्रष्टाचार मुक्त कौन रोक रहा है?
जब कोई आरोप लगा रहा है तो जब वैसे केंद्र सरकार तुरंत
गिरफ्तारी भ्रष्टाचार के खिलाफ करते हैं, कोर्ट जाओ, कौन मना कर रहा है?
तो वो सीबीआई कहाँ है?
पुलिस आपके पास, राज्य में कमान आपके पास।
तो छापे लगवाओ ना।
मनीष गुप्ता जी, मैंने गलत सवाल कर दिया क्या?
नहीं तिलक जी
मनीष गुप्ता जी का ऑडियो रहेगा।
नहीं, आपने बिल्कुल सही सवाल किया है।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक कहा तिलक भाई आपने। आज जब कांग्रेस के पास मौका है तो कांग्रेस कार्रवाई करे। मैं देखिए एक बात जोड़ना चाहूंगा कि ये बात तो सच है कि ज्यादातर नेता विपक्ष के हैं जो गिरफ्तार हुए हैं, पर कोई व्यक्ति सिर्फ इसलिए एक्सक्यूज नहीं मांग सकता कि साहब चोरी तो मैंने भी करी है लेकिन मैं छोटा चोर हूँ, मेरा नंबर बाद में लेगा।
हाँ,
bjp का नेता बड़ा चोर है, उसका नंबर नहीं ले रहे हो। भाई ये पत्रकारों को भी पूछने का अधिकार है, लेकिन किसी चोर की पार्टी का नेता नहीं कह सकता कि मेरा नेता छोटा चोर है, उसके बाद में ले लो।
चलिए ठीक, ओके ओके। ये लाइव में कमेंट आ गया रमन जी, पढ़ देता हूं। ये रमन जी, क्योंकि वक्त इजाजत नहीं दे रहा, बहुत लंबी गुफ्तगू हो गई।
जी
आप लोग डरना नहीं, भगत सिंह की पार्टी है ना, भगत सिंह। मनीष जी भगत सिंह बोलते बोलते हैं कहीं मसला वो वाला ना पहुंच जाए, है मेरा रंग दे बसंती चोले वाला। तो आप लोगों को डरना नहीं है रमन जी,
बिल्कुल नहीं, पहले दिन से ही, जिस दिन से पार्टी, तिलक जी
हाँ बिल्कुल नहीं डरना। कट्टर ईमानदार या कट्टर बेईमान जनता को सोचने दीजिए। आप कट्टर ईमानदार है या कट्टर बेईमान है?
जनता बहुत अच्छे, तिलक जी बिल्कुल जनता बहुत अच्छे सोच रही है।
हाँ ठीक ठीक।
भारत की पहली ऐसी पार्टी है जिसने मात्र 10 साल के अंदर राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त कर लिया, जिसकी 2 राज्यों में पूर्ण बहुमत की सरकार है।
लेकिन गोयल साहब आप लोग कह रहे हो केजरीवाल साहब, एक मिनट एक मिनट, केजरीवाल साहब पर आपके नेता कह रहे हैं कि अगला नंबर केजरीवाल जी का। वो इतने पढ़े लिखे हैं, इतने पढ़े लिखे हैं मनीष गुप्ता जी, भूदेव जी, रमन जी, वो कभी कलम का इस्तेमाल नहीं करते। समझ रहे हो मेरी बात? आप लोग मुस्कुरा गए। केजरीवाल जी कलम का इस्तेमाल बहुत कम करते हैं।
बिना विभाग के मुख्यमंत्री है ना।
पूरा
ओके रमन जी, आप रमन जी बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, आराम से पानी पीजिए।
आज
भगत सिंह की पार्टी।
delhi में जितने काम हो रहे हैं, आज delhi में जो भी काम हो रहे हैं वो सारे काम अरविंद जी के निर्देश पर ही हो रहे हैं।
ओके हाँ Raman ji, okay thank you, thank you Bhudev भाई। और भूदेव भाई ने ऐलान किया है कि कल से कांग्रेस सड़कों पर उतरेगी क्योंकि शराब घोटाले को लेकर यह अन्याय हुआ। Okay thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया भूदेव जी आपका भी, मनीष जी आपका भी, रमन जी आपका भी और पवन जी आपका भी। तो ये सियासत आप देखिए आगे आगे होता है क्या, लेकिन इतना जरूर है कि अब लड़ाई, सियासी लड़ाई दिलचस्प मोड़ पर पहुंच गई है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।
पैसे खाए हैं तो सच्चाई सामने आएगी ही।